वो आज़ादी नहीं थी, वो भीख थी और जो आज़ादी मिली है वो 2014 में मिली है।
अनाप शनाप बयानों से सुर्खियों में रहने वाली फिल्म अभिनेत्री kangana ranaut ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। उनके बयान की व्यापक आलोचना भी हो रही है। एक राष्ट्रीय मीडिया के वार्षिक कार्यक्रम में भाग लेते हुए कंगना ने कहा, भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस में जो आज़ादी पाई वह वास्तविक आज़ादी नहीं थी, वह भीख थी। असली आज़ादी तो 2014 में मिली है। कंगना के इस बयान का वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा है। देश की तमाम हस्तियों ने इस पर प्रतिक्रिया भी दी है। कंगना के बोल पर उनकी आलोचना हो रही है। भाजपा सांसद वरुण गांधी ने कंगना का यह वीडियो शेयर करते हुए कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। वरुण गांधी ने अपने ट्वीट में कहा है, कभी महात्मा गांधी जी के त्याग और तपस्या का अपमान, कभी उनके हत्यारे का सम्मान, और अब शहीद मंगल पांडे से लेकर रानी लक्ष्मीबाई, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस और लाखों स्वतंत्रता सेनानियों की कुर्बानियों का तिरस्कार। इस सोच को मैं पागलपन कहूँ या फिर देशद्रोह। इससे पहले kangana ranaut ने टाइम्स नाउ के कार्यक्रम में कहा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली आजादी आजादी नहीं बल्कि भीख थी। कंगना इतने पर ही नहीं रुकी, उन्होंने आगे कहा कि जो आजादी मिली है वह दो हज़ार चौदह में मिली है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।